Hello dear students, good evening to one and all. Students, Yupp Master में फिर से मैं एक बार आपका स्वागत करता हूं। देखिए स्टूडेंट्स, हम Cockroach जो Periplaneta Americana साइंटिफिक नेम है, Cockroach का scientific name Periplaneta americana students. Periplaneta americana cockroach का हम morphology और एनाटॉमी डिस्कस कर रहे हैं स्टूडेंट, टाइप स्टडी डिस्कस कर रहे हैं। morphology हमने प्रीवियस सेशन में देखा था और एनाटॉमी में हमने डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट किया है स्टूडेंट्स, राइट राइट। देखिए बच्चों, आज के सेशन में हम क्या देखने जा रहे हैं Cockroach का एनाटॉमी में। देखिए और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सिस्टम है स्टूडेंट्स, राइट, वो है Circulatory System. हम Cockroach का ब्रीफ में देखेंगे, राइट स्टूडेंट, राइट। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिए स्टूडेंट, राइट। बहुत ही शॉर्ट में यहाँ पर एनसीईआरटी में रखा गया है कुछ, और हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे ताकि हमको कंसेप्ट समझने में कोई दिक्कत ना हो स्टूडेंट, राइट राइट। चलो स्टूडेंट्स, आप देखते हैं Cockroach Periplaneta Americana का राइट Circulatory System किस तरह का होता है। आप एनसीईआरटी में ये छोटा सा इमेज देख सकते हो स्टूडेंट्स, ये है Cockroach का Circulatory System का इमेज है, राइट राइट। ये इमेज के ऊपर भी आप फोकस कीजिए, ये डायग्राम हो सके तो प्रैक्टिस कीजिए, डायग्राम ड्रा करने की प्रैक्टिस कीजिए, बिकॉज राइट स्टूडेंट राइट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो, आप क्या देख रहे हो स्टूडेंट, यहाँ डायग्राम में आपको क्या दिखाई दे रहा है स्टूडेंट? देखिए Cockroach का बॉडी है, राइट हेड आपको दिख रहा है स्टूडेंट्स, यहाँ से आपको ये थोरैक्स है, ये एब्डोमेन है स्टूडेंट, राइट राइट। इसमें आपको डॉर्सली कभी भी याद रखिए, जब भी हार्ट, हम इनवर्टिब्रेट्स में हार्ट के बारे में डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स, तो इनवर्टिब्रेट्स में अगर हार्ट होगा तो वो डॉर्सल साइड में होगा, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये डॉर्सली आपको एक right along the mid dorsal line you can find what heart. ये ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है स्टूडेंट्स, आप देख सकते हो यहाँ से लेके यहाँ तक थर्टीन चेम्बर्ड हार्ट है स्टूडेंट। कितना? थर्टीन चेम्बर्ड हार्ट है, आपको ये याद रखना होगा स्टूडेंट, राइट राइट। बहुत ही सिंपल है बेटा, याद रखिए। ये थर्टीन चेम्बर्स में तीन चेम्बर्स कहाँ होते हैं? हार्ट के तीन चेम्बर्स होते हैं, पहले थोरैक्स में होते हैं स्टूडेंट, याद रखिए। और रिमेनिंग जो दस चेम्बर्स होते हैं ना हार्ट के स्टूडेंट्स, वो होते हैं एब्डोमेन में, क्योंकि एब्डोमेन दस सेगमेंट से बना हुआ है स्टूडेंट्स, तो दस वहाँ पर हार्ट चेम्बर्स कहाँ पर मिलेंगे आपको? एब्डोमेन में। और तीन हार्ट के चेम्बर्स कहाँ पर मिलेंगे? थोरैक्स में मिलेंगे स्टूडेंट्स, याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो इस तरह से ओवरऑल आप कह सकते हो heart is thirteen chambered structure student, right. ये डॉर्सली हार्ट है, याद रखिए। और आप यहाँ पर इमेज देखोगे स्टूडेंट्स तो और इसमें आपको क्या दिख रहा है, देखिए बेटा, इसमें और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ये हार्ट से एसोसिएटेड कुछ कुछ मसल्स दिख रहे हैं स्टूडेंट्स, आप देखिए इसको ट्रायंगुलर मसल्स दिख रहे हैं, इनको हम एलरी मसल्स कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? एलरी मसल्स। ये थोड़ा सा मैं आपके आपको डायग्राम के बारे में मैं थोड़ा सा समझाना चाहूँगा स्टूडेंट्स। अभी देखिए ये जो ये हार्ट, अगर आप ये हार्ट को छोड़ देते हो स्टूडेंट्स और एलरी मसल्स को छोड़ देते हो, तो अभी आपको यहाँ पर जो बाजू में स्पेस है ना, वो वहाँ पर क्या है, हीमोसील है स्टूडेंट, याद रखिए। मतलब ब्लड फील्ड। ब्लड का मतलब है यहाँ पर हम हीमोलिम्फ कहते हैं स्टूडेंट, याद रखिए ब्लड कलरलेस होता है इसलिए उसको हम हीमोलिम्फ कहते हैं, और वो कैविटीज़ में फ्लो होता है, याद रखिए बेटा, राइट राइट। तो उसको वो कैविटीज़ को हम हीमोसील कहते हैं। आप यहाँ पर देखिए बाजू में हीमोसील है, राइट राइट, जिसमें ब्लड है, जिसमें हीमोलिम्फ है, जिसमें cockroach का ब्लड है, याद रखिए बेटा, बहुत ही सिंपल है, राइट राइट। ये यहाँ पर देखिए हमने हीमोसील थोड़ा सा देख लिया, हार्ट के चेम्बर्स भी देख लिया स्टूडेंट्स, एलरी मसल्स भी हम देख लिए। जो सबसे ऊपर है टॉप मोस्ट जो हार्ट चेम्बर है स्टूडेंट, राइट राइट, वो प्रोथोरैक्स का, that continues as what aorta, आप देख सकते हो स्टूडेंट्स, एंटीरियर आयोटा। सो इस तरह से ये डायग्राम के बारे में मैंने थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन किया है, राइट राइट। चलो आप स्टूडेंट्स हम डिटेल में देखते हैं cockroach का circulatory system student, right right. अभी देखिए जब हम एनिमल किंगडम पढ़ रहे थे स्टूडेंट्स, राइट, किंगडम एनिमेलिया पढ़ रहे थे, तभी आपको बहुत ही डिटेल में समझाया गया है स्टूडेंट्स, याद रखिए ओपन Circulatory System और क्लोज्ड Circulatory System. देखिए cockroach में क्या होता है, हमने देखिए circulatory system appeared for the first time और evolve for the first time in which group, मैंने ये आपको एक्सप्लेन किया था स्टूडेंट, राइट। अनिलिडा में circulatory system evolve for the first time, right, हम प्रीवियस इसमें देख चुके अनिलिडा के सैलिएंट फीचर्स, आर्थ्रोपोडा के सैलिएंट फीचर्स, अनिलिडा में अर्थवर्म का टाइप स्टडी भी कर चुके हैं स्टूडेंट, राइट, सब कुछ हमने डिटेल में देखा है। तब अभी अब अभी अभी हमको ये समझने में बहुत ही ईजी हो जाएगा स्टूडेंट, याद रखिए। सो आपको कुछ सिंपल टर्म्स टर्मिनोलॉजी याद रखना है। चलो आगे बढ़ते स्टूडेंट्स और देखते हैं। देखिए नॉट ओनली cockroach में, आर्थ्रोपोड्स में, हर आर्थ्रोपोड में डियर स्टूडेंट, जो कि सबसे बड़ा लार्जेस्ट फाइलम है, जिसमें लार्जेस्ट क्लास है इंसेक्टा, राइट। आर्थ्रोपोड्स में Circulatory System जो होता है ना वो ओपन टाइप होता है स्टूडेंट्स, याद रखिए। So in arthropods circulatory system is open type, ये हम स्टेटमेंट लगाते हैं कभी भी, याद रखिए। अब स्टूडेंट्स आपका कुछ प्रीवियस ज्ञान में, यू नो प्रीवियस नॉलेज मैं चेक करना चाहूँगा। आर्थ्रोपोडा के साथ ऐसा और एक कोई फाइलम है क्या जिसमें हम ओपन Circulatory System देख सकते हैं स्टूडेंट्स? देखिए आर्थ्रोपोडा और मोलस्का ये दो बड़े मेजर फाइला है स्टूडेंट्स, ये दोनों में भी हम फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम और सेकंड लार्जेस्ट फाइलम है, राइट, मोलस्का, और लार्जेस्ट फाइलम है द लार्जेस्ट फाइलम आर्थ्रोपोडा। ये दो भी फर्स्ट और सेकंड लार्जेस्ट फाइला है ना स्टूडेंट्स, ये दोनों में भी क्या होता है, ओपन Circulatory System होता है, याद रखिए। तो ये जो cockroach है ना, बिलोंग टू cockroach या Periplaneta belongs to what dear students, Arthropoda. So cockroach में भी किस तरह का Circulatory System होगा, cockroach में भी होगा स्टूडेंट्स, याद रखिए ओपन Circulatory System. सो यही पॉइंट मैंने यहाँ पर मेंशन किया, आप देख सकते हो स्टूडेंट्स। ब्लड वैस्कुलर सिस्टम माने circulatory system in cockroach is what, open type बेटा, याद रखिए, बहुत ही सिंपल है। चलो देखते हैं स्टूडेंट्स Circulatory System के कंपोनेंट्स क्या क्या है, एनसीईआरटी में क्या दिया है, देखते हैं स्टूडेंट्स। देखिए ब्लड वेसल्स जो है ना cockroach में, blood vessels are poorly developed students, right right, ये याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। And you know they open means blood blood vessels open into what, open spaces. और ये ओपन स्पेसेस जो है, ओपन स्पेस मैंने लिखा है, open spaces, open space, open space को हमने क्या क्या बोलते हैं स्टूडेंट? हीमोसील बोलते हैं, याद रखिए। हीमो का मतलब है एसोसिएटेड विद ब्लड, सील का मतलब है associated with cavity, body cavity students, right right. जो भी अभी देखिए cockroach में ब्लड Circulatory System कैसा है, ओपन टाइप है। आपको ये समझना होगा, मैंने आपको एक्सप्लेन किया था इसका मतलब क्या है। Open type circulation, open type blood vascular system का मतलब क्या होता है? Whenever blood comes out of blood vessels, whenever blood comes out of blood vessels and flows into what, some open spaces in which, right, tissues are, uh, what you can say, uh, in which tissues are placed, right dear students, right. So in that open spaces what happens, exchange of gases and, uh, you know, uh, whatever you can say, exchange of, uh, what you can say, uh, transportation of nutrients takes place dear students, right right. It means what? So directly अगर बोलना है तो बोल सकते हैं हम, open type of circulatory system means when blood comes out of blood vessels and flows in what, open spaces, right, or, uh, what you can say sinuses कह सकते हो students. That kind of circulation circulatory system is called, or that kind of blood vascular system is called what, open circulatory system or open blood vascular system dear students, right right. ये डेफिनेशन है किसका, ओपन Circulatory System का, याद रखिए। सो, और एक बार मैं बताना चाहूँगा, whenever blood comes out of blood vessels and flows in what, open spaces, right, so this kind of blood circulatory system is called open type of circulatory system dear students. ये आर्थ्रोपोडा और मोलस्का का यू नो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, देखिए cockroach आर्थ्रोपोडा है तो cockroach में ऑब्वियसली कौन सा होगा, open type of circulatory system या open side open type of blood vascular system है, वो मैंने मेंशन किया स्टूडेंट्स। और देखिए in cockroach blood vascular system, you know, blood vessels are poorly developed students, right. Blood vessels बहुत ही poorly developed है and blood vessels generally open into what, open spaces or open cavities कह सकते हो, और open spaces, right, and those open spaces are called what, hemocoels, right, plural hemocoel singular student, right, जो कि मैंने यहाँ पर मेंशन किया है। अभी आपको समझ में आऊंगा cockroach में बताइए किस तरह का ब्लड Circulatory System होता है, ओपन टाइप, एक पॉइंट याद रखिए। दूसरा, cockroach में ब्लड वेसल्स यू नो बहुत ही हाईली डेवलप होते हैं या पुअरली डेवलप होते हैं स्टूडेंट्स, तो आप सिंपल बता सकते हो in cockroach blood vessels are poorly developed student, right right. अब देखिए cockroach में ब्लड वेसल्स है ना स्टूडेंट्स, वो कहाँ पर ओपन होते हैं, राइट। cockroach में ब्लड वेसल्स ये साइनोसिस में ओपन होते हैं स्टूडेंट, राइट बेटा, राइट, वो याद रखिए। वो साइनोसिस को ही हम क्या कहते हैं, वो स्पेसेस को हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, हीमोसील कहते हैं, याद रखिए बेटा, राइट राइट। बहुत ही सिंपल है, ये मैंने बताया, एनसीईआरटी का पॉइंट है, राइट राइट। चलो स्टूडेंट्स और कुछ हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे। जो विसरल आर्गान्स है ना बेटा, इंटरनल आर्गान्स, विसरल आर्गान्स का मतलब क्या है, जो भी cockroach की बॉडी में आर्गान्स होते हैं ना स्टूडेंट्स, राइट, उनको इंटरनल आर्गान्स को हम क्या कहते हैं, विसरल आर्गान्स कहते हैं, याद रखिए। Visceral organs of the cockroach are located in the haemocoel student, right right, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। And are bathed in what, blood. Blood का मतलब है यहाँ पर मैंने समझा दिया आपको हीमोलिम्फ। हीमो का मतलब है ब्लड, लिम्फ कैसा होता है, लिम्फ कलरलेस फ्लूइड है ना स्टूडेंट, राइट। आपने लोअर क्लासेस में देखा होगा ब्लड में लिम्फ में डिफरेंसेस क्या है, राइट। आप, आपको यहाँ पर फ्यूचर में भी बताया जाएगा बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन में स्टूडेंट्स, राइट। फिर भी आपको आइडिया होगा ब्लड और लिम्फ में डिफरेंस क्या है। यहाँ पर देखिए दोनों वर्ड्स को मैंने मिला दिया, राइट स्टूडेंट्स। हीमो, हीमो का मतलब है एसोसिएटेड विद ब्लड, याद रखिए। लिम्फ का मतलब है क्या, वो कलरलेस फ्लूइड होता है स्टूडेंट, राइट। तो यहाँ पर ब्लड कलरलेस होने से हम ब्लड को, Circulatory फ्लूइड को हम क्या कहते हैं, हीमोलिम्फ कहते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए, बहुत ही सिंपल है। अब देखिए ओपन Circulatory System हमने एक पॉइंट देखा, और दूसरा Cockroach में ब्लड वेसल्स जो है पोरली डेवलप है स्टूडेंट्स, और blood vessels open into what, space called haemocoel, वो एक याद रखिए। और जो हीमोसील में जो विसरल आर्गान्स, इंटरनल आर्गान्स होते हैं ना Cockroach के students, they are simply placed in what, uh, hemocoel students, and right, and hemocoel is filled with what, a circulatory fluid, that is nothing but what, blood student, right, that is nothing but what, again you can say hemolymph, right. So hemolymph में, you know, in hemolymph what, internal organs or visceral organs are bathed, याद रखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, राइट। क्या होगा, सो विसरल आर्गान्स से, इंटरनल आर्गान्स से जो भी वेस्ट मटेरियल है वो हीमोलिम्फ में आएंगे, हीमोलिम्फ से जो भी कुछ यूजफुल सब्सटेंसेस है वो विसरल आर्गान्स को चले जाएंगे स्टूडेंट्स, याद रखिए बेटा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी आप मेरे को पूछते होंगे स्टूडेंट्स, ये जो हीमोलिम्फ है ना, do you think this haemolymph helps in exchange of gases? ये नहीं, नहीं, नहीं। जनरली क्या होता है याद रखिए, जो भी ब्लड वैस्कुलर सिस्टम है ह्यूमन बीइंग में मान के चलिए, blood helps in what, transportation of gases and transportation of nutrients students, right, right. यहाँ पर you know ये हीमोलिम्फ जो है, ब्लड जो है Cockroach का, that helps in transportation of, ये ठीक है, that what transports what nutrients to different tissues, ये सही है। And you know it brings what, uh, nitrogenous waste from different parts and it uh, carries them to what, excretory structures, ये भी सही है। लेकिन ये जो Cockroach का ब्लड है, हीमोलिम्फ जो है students, this this haemolymph in cockroach does not help in what, transportation of gases. ये आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको समझना चाहिए स्टूडेंट, राइट, ये याद रखिए बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखिए visceral organs are located with in spaces, right, fluid filled spaces, और स्पेसेस को क्या कहते हैं, हीमोसील कहते हैं students. Haemocoels are filled with what, haemolymph, and in haemolymph these visceral organs are bathed, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट, राइट, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो स्टूडेंट्स, और हम कुछ और इंटरेस्टिंग पॉइंट्स देखते हैं। देखिए हीमोलिम्फ एग्जैक्टली है क्या, देखिए मैंने ऑलरेडी बताया था, हीमो का मतलब है ब्लड, राइट, लिम्फ का मतलब है कलरलेस फ्लूइड, राइट। ये अभी देखिए हीमोलिम्फ में होता क्या है, haemolymph generally consist of what, colourless plasma होता है स्टूडेंट्स, याद रखिए, कलरलेस प्लाज्मा होता है, याद रखिए, और हेमाटोसाइट्स होते हैं स्टूडेंट्स, राइट, राइट। अब जरा सोचिए हमारे ब्लड में, राइट, हमारे ब्लड में दो कंपोनेंट्स होते हैं स्टूडेंट्स, राइट। प्लाज्मा होता है जो liquid matrix of the blood है उसको प्लाज्मा कहते हैं स्टूडेंट्स, और फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज और प्लेटलेट्स, तीन प्रकार के सेल्स होते हैं, याद रखिए। और डब्ल्यूबीसीज में पुनः व्हाट, ग्रैनुलोसाइट्स, अग्रैनुलोसाइट्स, फिर ग्रैनुलोसाइट्स तीन प्रकार के, अग्रैनुलोसाइट्स दो प्रकार के। इस तरह से हमने डिटेल में देखा था हमारे ब्लड में बहुत सारे you know बहुत अलग अलग किस्म के सेल्स होते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए हमारे ब्लड में। यहाँ पर Cockroach के ब्लड अगर आप देखोगे तो यहाँ पर तो प्लाज्मा है, कलरलेस प्लाज्मा है। प्लाज्मा के साथ साथ आपको क्या दिख रहा है स्टूडेंट, हेमेटोसाइट्स दिख रहे हैं, याद रखिए। ये ब्लड सेल्स एक ही तरह के सेल्स होते हैं, राइट, इसको याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है हेमेटोसाइट स्टूडेंट, राइट। और देखिए हमारे जो ब्लड में आरबीसी से स्टूडेंट्स उनका एक अलग सा रोल होता है, राइट। डब्ल्यूबीसी का एक अलग सा फंक्शन होता है स्टूडेंट, राइट। और ये जो प्लेटलेट्स है उनका अलग सा फंक्शन होता है। यहाँ पर Cockroach में जो ब्लड में जो सेल्स पाए जाते हैं उनको हम हिमेटोसाइट्स कहते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए। हिमेटो का मतलब है ब्लड से, साइट्स का मतलब है सेल्स। तो जो Circulatory फ्लूइड में पाए जाने वाले सेल्स Cockroach के उसको हम हेमेटोसाइट्स कहते हैं। अब देखिए हेमेटोसाइट्स का फंक्शन क्या होता है। Haematocytes are phagocytic in nature student, याद रखिए। हेमेटोसाइट में यहाँ पर हम आरबीसी यूज़ नहीं करें स्टूडेंट, वो रेड कलर में नहीं होते, याद रखिए। वहाँ पर हीमोग्लोबिन इस तरह का pigment, you know respiratory pigment वगैरह नहीं होता, आप याद रखना होगा स्टूडेंट्स। ये कलरलेस सेल से याद रखिए हेमेटोसाइट्स। तो अभी बताइए हीमोलिम्फ का मतलब क्या है? Cockroach का ब्लड है, Cockroach का Circulatory फ्लूइड है स्टूडेंट, याद रखिए। Cockroach के ब्लड को हम हीमोलिम्फ कहते हैं, राइट। ये कलरलेस है इसलिए इसको हीमोलिम्फ कहा गया है स्टूडेंट, याद रखिए। इसमें क्या होता है, ये कलरलेस प्लाज्मा होता है और दूसरा क्या है, हेमेटोसाइट्स होते हैं स्टूडेंट, याद रखिए। ये haematocytes they do not help in transportation of gases, ये आपको याद रखना होगा। तो आप पूछ सकते हो स्टूडेंट्स फिर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस Cockroach में या अदर इंसेक्ट्स में किस तरह से होगा। तो बेटा ये बहुत ही सिंपल है। ये जो कॉकरोचेस है, जो इंसेक्ट्स है, उनमें transportation of gases tracheal system से होता है, याद रखिए, राइट राइट। जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है ना स्टूडेंट, राइट। अभी हमारे इसमें देखिए रेस्पिरेटरी सिस्टम और Circulatory System, राइट, ये दोनों कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेशन में इनका फंक्शन चलता है स्टूडेंट, राइट राइट। और देखिए ब्रीदिंग से क्या होगा, ब्लड में you know gases चले जाएंगे स्टूडेंट, फिर ये ब्लड जो है that helps in what transportation of gases student, right. लेकिन Cockroach में ऐसा नहीं होता है, याद रखिए बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। Cockroach में ट्रैकियल सिस्टम है ना, वो डायरेक्टली सेल के माइटोकॉन्ड्रिया को यू नो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को पहुंचाएगा स्टूडेंट्स, याद रखिए। और माइटोकॉन्ड्रिया में जो भी कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होता है वो वो ट्रैकियल सिस्टम से ही बाहर जाएगा स्टूडेंट, राइट। ये हम बात रेस्पिरेटरी सिस्टम Cockroach का पढ़ते समय डिटेल में पढ़ेंगे स्टूडेंट्स। तो अभी मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आया होगा, राइट। हीमोलिम्फ क्या है, Cockroach का ब्लड है स्टूडेंट, राइट, Circulatory फ्लूइड है। हीमोलिम्फ में क्या क्या कंपोनेंट्स है, कलरलेस प्लाज्मा है, दूसरा हेमेटोसाइट्स है। और हेमेटोसाइट्स का मेन फंक्शन क्या है स्टूडेंट्स, एक ही मेन फंक्शन है, phagocytes, they are phagocytic cells. जिस तरह से हमारे डब्ल्यू बी सी, कुछ डब्ल्यू बी सी माने मान के चलिए neutrophils, monocytes, right, they help in phagocytosis, they engulf bacteria which enter our blood, right. So उसी तरह से कुछ जब भी कभी हीमेटो यू नो हीमोसील में कुछ फॉरेन पार्टिकल्स या foreign organisms, right, harmful organism घुसते हैं तो ये हेमेटोसाइट्स उनका काम तमाम कर देते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए। इसके साथ हमने हेमेटोसाइट्स देख लिया। अब देखिए स्टूडेंट्स और कुछ एनसीईआरटी के पॉइंट्स हम देखेंगे, फिर बाद में हम थोड़ा सा इसको डिटेल में पढ़ेंगे स्टूडेंट्स, राइट राइट। अभी देखिए, अभी जो मैं बता रहा हूँ वो प्योरली एनसीईआरटी पॉइंट्स है स्टूडेंट्स। अभी देखिए आगे बढ़िए और देखिए heart of cockroach is elongated. मैंने ऑलरेडी बिगिनिंग में आपको ये डायग्राम समझा दिया था स्टूडेंट्स। देखिए ये पूरा का पूरा क्या है बेटा, यहाँ से लेके देखिए यहाँ से शुरू हो रहा क्या है, ये हार्ट है स्टूडेंट, याद रखिए, राइट राइट। सो cockroach में हार्ट कैसा है, cockroach heart is elongated, long है, एलोंगेटेड, राइट, मस्कुलर ट्यूब है, lying along the mid dorsal line, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, right student, right, of thorax and abdomen. Thorax से लेके एब्डोमेन के मिड डॉर्सली, मिड डॉर्सली मतलब in the centre, right student, right. देखिए ये डॉर्सल सरफेस है, ये आगे का वेंट्रल सरफेस है, राइट स्टूडेंट, राइट। सो यहाँ देखिए थोरैक्स से लेके एब्डोमेन तक मिड डॉर्सली ये एलोंगेटेड मस्कुलर ट्यूब है, याद रखिए बेटा, राइट। इसी को हम क्या कहते हैं, हार्ट कहते हैं, बहुत ही सिंपल है। So heart of cockroach is elongated, right, muscular tube that extends what, that, that is located mid dorsally, right student, right, uh, mid dorsal line of what, thorax and abdomen. मैंने ये ऑलरेडी बताया था आपको। ये देखिए ये थोरैसिक सेगमेंट से और ये क्या है, ये पूरे एब्डोमिनल सेगमेंट से स्टूडेंट, राइट। सो सिंपली याद रखिए, so heart of the cockroach is long elongated muscular tube, right, so that is located mid dorsally, right, right student, right, and that extends from what, thorax up to the abdomen, right. It's a very simple, बहुत ही सिंपल है, याद रखिए। और कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स देखिए, heart of cockroach, right student, right, consist of what, funnel shaped chambers. अब देखिए हार्ट के, cockroach के हार्ट में अगर आप एक एक चेम्बर देखोगे स्टूडेंट्स, तो एक एक चेम्बर कैसा है देखिए यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, ये कुछ फनल शेप्ड है, इस तरह से होता है, याद रखिए। मैं थोड़ा सा आपको डायग्राम ड्रा करके समझाना चाहूँगा स्टूडेंट्स। ये क्या है, हार्ट का एक चेम्बर है स्टूडेंट्स, राइट। कैसा दिख रहा है आपको, फनल शेप्ड दिख रहा है, याद रखिए बेटा। ये हार्ट का, cockroach के हार्ट का चेम्बर है, आपको ये याद रखना होगा student, right, cockroach heart chamber है। So each chamber, right, of cockroach heart is funnel shaped, इसलिए मैंने वहां पर रखा है। इट हैज मतलब heart has funnel shaped what chambers with ostia student, right, with ostia. So each chamber is having what, a pair of openings, apertures, right, valvular aperture students, right. वो अपर्चर्स को हम क्या कहते हैं, ऑस्टिया। ऑस्टिया याद रखना होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको। ऑस्टियम सिंगुलर स्टूडेंट, राइट, यहाँ पर मैं लिखना चाहूंगा ऑस्टियम जो है ना ये सिंगुलर है, याद रखिए। ऑस्टिया जो है ना ये प्लूरल है स्टूडेंट, याद रखिए। ऑस्टिया क्या है, ऑस्टियम सिंगुलर है, ये याद रखिए, ये ऑस्टियम सिंगुलर है और ऑस्टिया प्लूरल है। ये ऑस्टियम हमने इससे पहले भी कहीं तक दिखा था, ऑस्टिया देखा था स्टूडेंट्स, याद कीजिए, याद आ रहा है कुछ, स्पंजेस में, राइट राइट, स्पंजेस में, पोरीफेरा में, On the body of sponges you can find what large number of small aperture students, right. उनको हम क्या कहते हैं, ऑस्टिया कहते हैं। और बहुत बड़ा एक अपर्चर होता है, वहाँ से पानी एग्जिट होता है स्टूडेंट, राइट राइट, उसको हम ऑस्कुलम कहते हैं, याद रखिए बेटा, राइट, ऑस्कुलम, ऑस्टिया, राइट, ये याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये टर्मिनोलॉजी आपको बहुत याद रखना पड़ेगा, biology मेमोरी बेस्ड सब्जेक्ट है स्टूडेंट। चलो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं स्टूडेंट। सो हार्ट क्या देखे अभी तक हमने, हार्ट कैसा है बता बेटा, हार्ट इज लॉन्ग है, एलोंगेटेड है, मस्कुलर ट्यूब है, right. So that is lying what along the mid dorsal line of thorax and abdomen student, right. Heart consists of 13 chambers. Each chamber of heart is what funnel shaped and it is having what one pair of openings, right dear students, right. And openings को हम क्या कहते हैं, ऑस्टिया कहते हैं, याद रखिए। अब बेटा आपको समझना होगा ऑस्टिया रहते कहाँ पर है, राइट राइट। तो देखिए वहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा ऑस्टिया का पोजीशन स्टूडेंट। आप देखिए यहाँ पर ये हार्ट का चेम्बर है, यहाँ पर देखिए साइड में, राइट, ये हार्ट के, ये देखिए ये हार्ट के चेम्बर का एपेक्स है और ये ब्रॉड बेस है हार्ट के चेम्बर का, याद रखिए, right. So at the base of, at the broad base of what each heart chamber you can find what on either side you can find what small apertures and those apertures are called what ostia student, याद रखिए वही मैंने यहाँ पर मेंशन किया है on either side. Either side का मतलब है देखिए ये on either side, right, on the broad base of each chamber on either side you can find what one pair of openings and those one pair of openings are called ostia students, right. कितना सिंपल है देखिए, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल तरीके से एनसीईआरटी में दिया है स्टूडेंट्स। पहले आप एनसीईआरटी का याद रखिए स्टूडेंट्स, राइट राइट। अब बाद में मैं आपको डिटेल में थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा ताकि आपको कंसेप्ट इजी समझ में आ सके स्टूडेंट। अब देखिए ब्लड फ्रॉम द साइनोसिस, आपको तो साइनोसिस पता है स्टूडेंट, साइनोसिस का मतलब क्या है, ये हीमोसील, राइट, ये जो स्पेस है ना cockroach के बॉडी में जो स्पेस होता है ना उसको जिसमें फ्लूइड होता है, जिनमें right organs are submerged students, उसको हम क्या कहते हैं, साइनोसिस भी कहते हैं, याद रखिए। साइनोसिस कही है, हीमोसील कही है, राइट बेटा, मीनिंग एक ही है, haemocoel is equal to what you can say fluid filled space कहिए, फ्लूइड फील्ड स्पेस को ही साइनोस, साइनस कहते हैं स्टूडेंट्स और साइनोसिस कहते हैं प्लूरल, याद रखिए। उसी को हम क्या कहते हैं, हीमोसील भी कहते हैं, हीमोसील कहिए, साइनोसिस कहिए और आप सर्कुलेटरी फ्लूइड फील्ड स्पेसेस कहिए, मीनिंग एक ही है स्टूडेंट, याद रखिए, बहुत ही सिंपल है बेटा, राइट राइट। अब देख सकते हो स्टूडेंट्स यहाँ पर मैंने मेंशन किया ब्लड फ्रॉम साइनोसिस। अभी देखिए ब्लड कहाँ से, आप यहाँ पर देख सकते हो एनसीईआरटी के डायग्राम के माध्यम से मैं समझाना चाहूंगा। हीमोसील में क्या है बेटा, हीमोलिम्फ है, मतलब ब्लड है या मतलब सर्कुलेटरी फ्लूइड है, याद रखिए। सो देखिए blood from sinuses, blood from sinuses का मतलब है ब्लड फ्रॉम हीमोसील स्टूडेंट।
enter heart. ये साइनोसिस से होके ब्लड कहाँ पर एंटर हो रहा बताइए, हार्ट में एंटर हो रहा, याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए मैं किस तरह से आपको बताने की कोशिश करूँ, याद रखिए स्टूडेंट, राइट राइट दिख रहा है बेटा, राइट। सो सिंपल तरीके से मैं समझाना चाहूँगा, ये डायग्राम के माध्यम से आप ये डायग्राम के ऊपर ज़्यादा फोकस कीजिए, बहुत ही सिंपल है। So blood from the sinuses या हीमोसील या fluid filled spaces, right, enter what heart. देखिए एंटर हार्ट थ्रू व्हाट, देखिए बेटा थ्रू, यहाँ पर थ्रू है, थ्रू ऑस्टिया, राइट। ये देखिए यहाँ पर मान के चलिए बाजू में क्या है, हीमोसील है, राइट, ये पूरा हीमोसील है। हीमोसील से अब दूसरा दूसरा चेम्बर मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा बच्चों को, ताकि आपको समझने में बहुत ही आप कोई दिक्कत ना हो हमारे बच्चों को समझने में। देखिए ये सर ने आपके दूसरा चेम्बर बताया, हार्ट के का है, ये हार्ट का दूसरा चेम्बर है, राइट। एनसीईआरटी देखो आप, बहुत ही सिंपल है। अब इसमें देखिए यहाँ पर मैं दो पुनः यहाँ पर दो ऑस्टिया बताना चाहूँगा डियर स्टूडेंट्स, राइट राइट दिख रहा है आपको बेटा, राइट। अब देखिए स्टूडेंट्स ये जो राइट ये बाजू में क्या है, हीमोसील है, बाजू में क्या है बेटा, हीमोसील है। हीमोसील से आप ब्लड कहाँ पर घुस रहा है बताइए, हीमोसील से ब्लड घुस रहा है हार्ट में। यहाँ पर भी देख सकते हो आप, हीमोसील से ब्लड घुस रहा है हार्ट में, through what ostia, through what ostia जो है, इसी को आप मस्त यूज करके आप याद रख सकते हो स्टूडेंट्स, राइट राइट। मैं तो डिटेल में समझाऊंगा, वो बात अलग है, लेकिन देखिए सोर्स जो है अपने को, ये सोर्स को ही थोड़ा सा इसी को अपन थोड़ा सा अट्रैक्टिव बना सकते हैं, राइट। देखिए यहाँ पर इस तरह से आपको समझना होगा, ये जो हीमोलिम्फ है स्टूडेंट, राइट, हीमोलिम्फ जो कि हीमोसील में है या साइनोसिस में है, that flows into what heart through what ostia, through what ostia student, याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एंड इज पंप्ड व्हाट, अभी देखिए हीमोसील कहाँ पर है, आई मीन हीमोलिम्फ कहाँ पर है, अभी हीमोलिम्फ है स्टूडेंट बताइए हीमोलिम्फ कहाँ पर आया, हार्ट में आया। And you know then what heart pumps this hemolymph into what aorta. देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, blood from sinuses enter heart through ostia, फिर पंप्ड एंटीरियरली, देखिए पंप्ड एंटीरियरली, अभी ब्लड आ चुका है किसमें, हार्ट में, and pumped anteriorly into what, most important है students, anteriorly into head, right, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, anteriorly into head sinus again, right. देखिए हार्ट चेंबर से एंटीरियर आयोटा में जाएगा, वहां से फिर एंटीरियर आयोटा से जाके हेड के साइनस में जाएगा। अभी देखिए ये एब्डोमेन में और थोरैक्स में हमने साइनसेस देख लिए स्टूडेंट, राइट। अभी हेड का भी साइनस होता है, राइट राइट, कैसा होता है वो आपको डिटेल में बताया जाएगा स्टूडेंट्स। तो मेरे ख्याल से ये पॉइंट आपको समझ में आएगा। Blood from sinuses enter the heart through ostia and is pumped anteriorly, right, to the head sinus dear students, to the head sinus और साइनस अगेन, साइनस अगेन का मतलब है हेड साइनस स्टूडेंट, याद रखिए बेटा, राइट, बहुत ही सिंपल है। इसके साथ हमने एनसीईआरटी के कुछ सिंपल पॉइंट्स जो कि आपके टेक्स्ट बुक में है वो देख लिए स्टूडेंट, राइट, बहुत ही सिंपल है। चलो स्टूडेंट्स इसी को हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं, याद रखिए, राइट राइट। अभी देखिए same cockroach circulatory system dear students, right right, आपको पता है। अब ये हीमोसील मैंने आपको एक्सप्लेन किया था स्टूडेंट, राइट, याद रखिए हीमोसील क्या है, राइट, बताइए हीमोसील क्या है। हीमोसील को हम क्या कहते हैं, Space which is filled with what? Haemolymph dear students, right. या इसको आप क्या कह सकते हो, ये स्पेस है dear students which is found in the body of the insects, right. इसको हम क्या कहते हैं, हीमोसील कहते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल है। जो हीमोसील है student that is filled with fluid called circulatory fluid या fluid called what, haemolymph, right right. Haemolymph circulatory fluid है, ब्लड है Cockroach का, याद रखिए। जो हीमोसील है ना स्टूडेंट्स, अब थोड़ा सा हम डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं, देखिए बेटा, राइट राइट। यहाँ पर देखिए ये हीमोसील जो है ना, ये इसकी बात हो रही है। अब अब Cockroach में ऐसे कितने हीमोसील है, राइट, वो हम पढ़ने जा रहे हैं student, right right. Haemocoel of the cockroach, right, is divided into three sinuses. Three sinuses का मतलब क्या है, थ्री स्पेसेस, राइट। ये भी पूरे का पूरा बॉडी का जो कैविटी स्पेसेस है उनको हम हीमोसील कंसिडर करेंगे, मान के चलिए। और haemocoel of the haemocoel is filled with what, circulatory fluid या हीमोलिम्फ या ब्लड कहिए, राइट राइट। जो Cockroach का जो बॉडी का जो स्पेस होता है स्टूडेंट्स, हीमोसील होता है, जो सीलोम होता है Cockroach का, हीमोसील कहते हैं उसको, याद रखिए, सिंपल है। So that haemocoel is divided into how many sinuses और how many compartments कह सकते हो आप, how many sinuses, three sinuses, right, major sinuses है, याद रखिए। वो थ्री साइनोसेस कौन से है बेटा, उससे पहले वो थ्री साइनोसेस किस तरह से फॉर्म हो जाते Cockroach के हीमोसील में, वो हमको जानना है, right. So haemocoel of the cockroach is divided into how many, three sinuses. So by two most important है, याद रखिए, टू मस्कुलर हॉरिजेंटल मेम्ब्रेन्स, उनको हम dorsal diaphragm and ventral diaphragm कहते हैं स्टूडेंट, याद रखिए, राइट राइट। देखिए ये Cockroach है स्टूडेंट, राइट, ये आपको Cockroach है। ये Cockroach को मैंने इस इस तरह से, राइट, इसका क्रॉस सेक्शन लिया स्टूडेंट। मैं Cockroach का अगर क्रॉस सेक्शन लेता हूं तो मुझे कुछ इस तरह से वो Cockroach दिखाई देगा, याद रखिए बेटा। किस तरह से दिखाई देगा, कुछ इस तरह से दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए, सॉरी, यहाँ पर मैं इसको क्रॉस सेक्शन नहीं, बाद में बताऊंगा क्रॉस सेक्शन आपको। यहाँ पर देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये Cockroach है ना स्टूडेंट, सेम यहाँ पर आप दिख रहा है Cockroach, ये देखिए ये भी Cockroach है स्टूडेंट, राइट, आप इसमें देख सकते हो। Cockroach का आप साइड व्यू देखोगे, ये तो आपको लॉन्गिट्यूडनल बताया गया है पूरा, राइट स्टूडेंट, राइट। अभी आप साइड व्यू अगर Cockroach का देखोगे, आपको पता है स्टूडेंट, देखिए ये हेड है, राइट, यहाँ से थोरैक्स है, राइट स्टूडेंट, राइट, ये थोरैक्स और ये एब्डोमेन है। अब देखिए ये डॉर्सल साइड है Cockroach का, जो ऊपर का हिस्सा है मैंने बताया था, ये डॉर्सल साइड है स्टूडेंट, ये नीचे का आपको पता है ये वेंट्रल साइड है, राइट। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, याद रखिए। So haemocoel is divided into how many, three sinuses by what, two muscular horizontal membrane students, right. उनको हम क्या कहते हैं, डॉर्सल डायफ्राम और वेंट्रल डायफ्राम कहते हैं, याद रखिए। डायफ्राम का मतलब है पार्टीशन, पार्टीशन या उसको हम सेप्टम भी कहते हैं, याद रखिए बेटा, राइट राइट। देखिए यहाँ पर मैं बताना चाहूंगा, आप यहाँ पर देख सकते हो स्टूडेंट्स, राइट राइट, बहुत ही सिंपल है।
ये नीचे का जो आपको दिख रहा है ना स्टूडेंट्स, ये देखिए ये ऊपर ये यहाँ पर डॉर्सल डायफ्राम बोल के दिखा है स्टूडेंट, ये डॉर्सल साइड में है ना, इसलिए इसको डॉर्सल साइड यहाँ पर मैं इसको क्लियरली बताना चाहूँगा। ये देखिए ये, ये जो पार्टीशन है ना, ये है dorsal diaphragm student, right, dorsal diaphragm, right right, देखिए डॉर्सल डायफ्राम। अभी आपको यहाँ पर मैं नीचे से और एक यहाँ पर दिख रहा है, ऑलरेडी है वो एग्जिस्टिंग है, लेकिन मैं पुनः दोबारा से इसके ऊपर थोड़ा सा हाईलाइट करके बताऊंगा तो आपको समझने में दिक्कत नहीं होगा स्टूडेंट्स। आप ये पार्टीशन दिख रहे हो ना बेटा, यहाँ पर देखिए वेंट्रल डायफ्राम है, क्लियरली मेंशन है, याद रखिए नीचे का पोर्शन वेंट्रल है, ऊपर का पोर्शन डॉर्सल है। तो अभी आपको समझ में आया, देखिए Cockroach के बॉडी में कैविटी ही कैविटी है पूरा, राइट, फ्लूइड फील्ड स्पेस है, वो फ्लूइड फील्ड स्पेस को हम हीमोसील कहते हैं स्टूडेंट, याद रखिए। अब देखिए जो भी फ्लूइड फील्ड, फ्लूइड फील्ड हीमोसील है Cockroach का बेटा, that is divided into how many sinuses या कंपार्टमेंट्स, थ्री कंपार्टमेंट्स और थ्री साइनोसेस, यहाँ पर देख सकते हो आप, राइट। ऐसा क्या चीज है जो ये Cockroach के हीमोसील को तीन कंपार्टमेंट्स में या तीन साइनोसिस में डिवाइड कर रहा है, right. Simple horizontal membranous structure से स्टूडेंट्स, राइट। ये हॉरिजॉन्टल मस्कुलर मेम्ब्रेन्स जो है ना, इनको हम क्या कहते हैं बेटा, डायफ्राम्स कहते हैं। एक डॉर्सली होता है उसको डॉर्सल डायफ्राम, और वेंट्रली होता है वेंट्रल डायफ्राम। तो डायरेक्टली आप बोल सकते हो haemocoel is divided into three sinuses by what, two horizontal muscular membranes. उनका नाम क्या है, एक डॉर्सल डायफ्राम और दूसरा वेंट्रल डायफ्राम, स्टूडेंट याद रखिए। सो बहुत ही सिंपल है स्टूडेंट, राइट राइट। चलो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स और देखते हैं हम both of these diaphragms, right. ये देखिए, ये तो मैंने ऐसा कंटिन्यूअसली बताया था, लेकिन यहाँ पर क्या था बताइए, पहले क्या था, अगर मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइटर हटा दूं यहाँ से, देखिए देखिए आप देख सकते हो clearly students, right. So both the diaphragms most important है, याद रखिए, have valvular opening students, right. आप हर डायफ्राम के ऊपर देख सकते हो स्टूडेंट्स, ओपनिंग है कि नहीं बताइए, हाँ ओपनिंग से। So both the diaphragms are having what, valvular opening students, याद रखिए। थोड़ा सा एडवांस पॉइंट है, एनसीईआरटी में आपको नहीं दिखेगा तो चलता है स्टूडेंट, राइट। आप देखिए यहाँ पर और आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दिखेगा स्टूडेंट्स, राइट, स्ट्रक्चर। यहाँ पर आप देख सकते हो alary muscles, right, triangular muscles आपको दिख रहे हैं बेटा। Those muscles are associated with what, heart, heart chambers को कनेक्ट होकर रहते और डॉर्सली टेरगा को कनेक्ट होकर रहते स्टूडेंट्स, याद रखिए, बहुत ही सिंपल है। So there is a series of what, paired triangular muscle students, right right, and they are called what, alary muscles, they are called alary muscles. ये एलरी मसल्स के ऊपर क्वेश्चन बन सकता है स्टूडेंट्स, NEET में बन सकता है। So alary muscles are associated with which of the following kind of system और टाइप ऑफ सिस्टम इन Cockroach, इस तरह से पूछ सकता है। Alary muscles can be seen in which of the following organism, इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है। तो एलरी मसल्स बताइए Cockroach के Circulatory System से एसोसिएटेड है, याद रखिए, राइट बेटा, राइट। सो यहाँ पर क्लियरली मैंने मेंशन किया, there is a series of what, paired triangular muscle students, उनको क्या कहते हैं, एलरी मसल्स कहते हैं। आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो, राइट। सो एलरी मसल्स का जो what you can say tip होता है ना स्टूडेंट्स, एपेक्स होता है, राइट, प्लूरल अपाइसिस कहते हैं हम उसको, याद रखिए। एलरी मसल्स के अपाइसिस से, right, so alary muscles are attached with what, terga, और जो उसके बेसिस होते हैं एलरी मसल्स के, by means of bases alary muscles are attached with what, heart chamber students, right. बहुत ही सिंपल है, एलरी मसल्स के बेसिस हार्ट चेंबर को कनेक्ट होकर रहते हैं और एलरी मसल्स के जो टिप्स है, right students, right, pointed ends है एलरी मसल्स के, राइट, जिनको हम अपाइसिस कहते हैं, वो टेरगा से एसोसिएटेड है और टेरगा से अटैच होकर रहते हैं स्टूडेंट, याद रखिए आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा, राइट राइट। इसके साथ हमने थोड़ा सा हीमोसिल के बारे में डिटेल में देख लिया स्टूडेंट, राइट। हीमोसिल क्या है, मैंने बताया था, ब्लड फिल्ड और fluid filled cavity of the insects is called what, haemocoel. Simply याद रखिए, haemocoel in cockroach is divided into how many compartments और साइनोसिस, तीन कंपार्टमेंट्स है स्टूडेंट, याद रखिए। वो कंपार्टमेंट के नाम मैं आपके साथ शेयर करूंगा बाय टू डायाफ्राम्स, एक डॉर्सल डायाफ्राम एक वेंट्रल डायाफ्राम है, याद रखिए। उसके बाद हमने क्या देखा स्टूडेंट्स, यहाँ पर right there is a pair of right series of paired muscles भी देखे स्टूडेंट, याद रखिए, इनको एलरी मसल्स कहते हैं, याद रखिए, they are associated with heart chamber students, right. देखिए यही चीज स्टूडेंट्स आप देख सकते हो <coughs> एलरी मसल्स के बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे। Every segment has one pair of alary muscles dear students, right right, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, situated on the lateral sides of the body. आप देख सकते हो स्टूडेंट यहाँ पर ये एलरी मसल्स है, क्या बेटा, एलरी मसल्स, और एलरी मसल्स कैसे है बताइए, पेयर्ड है। देखिए ये साइड में एक है और ये साइड में एक है, हर सेगमेंट में एलरी मसल्स कैसे, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिए। So in each segment alary muscles, paired alary muscles you can find, right. So that is what I have mentioned, every segment has what, one pair of alary muscles situated right lateral sides of the body. Lateral का मतलब है बाजू में होता है, याद रखिए बेटा, बहुत ही सिंपल है, राइट राइट। थोड़ा सा आप देखिए, और मैंने बताया था students alary muscles by means of their broad bases, आप देख सकते हो by means of their broad bases they are attached to the what, heart, and by means of their pointed apices they are attached to what, tergites dear students, याद रखिए। सो यहाँ पर देखिए they are attach right to the pericardial septum, जो हार्ट के ऊपर, राइट, बहुत ही सिंपल है, हार्ट के नजदीक जो सेप्टम होता है ना उसको हम क्या कहते हैं, पेरिकार्डियल सेप्टम, याद रखिए। They are attach to the pericardial septum not to heart, याद रखिए। पेरिकार्डियल सेप्टम बाय, यहाँ पर हम बताते हैं स्टूडेंट राइट, हार्ट को टच करे जैसा, लेकिन वो एक्चुअली पेरिकार्डियल सेप्टम से एसोसिएटेड है, याद रखिए। सो, जो एलरी मसल्स है ना students, by means of their broad bases they are attach to what, pericardial septum, right right, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पेरिकार्डियल सेप्टम का मतलब है पेरिकार्डियल डायाफ्राम कह सकते हो आप, right, and to the terga या टेरगाइट्स कह सकते हो students, by their by their pointed ends, by their pointed ends, याद रखिए बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बाय देयर पॉइंटेड एंड्स। अब क्लियरली यहाँ पर देख सकते हो स्टूडेंट्स, देखिए ये जो ब्रॉड बेसिस है ना, by means of broad basis they are attach to what, pericardial septum, और by means of their pointed apices they are attached to what, tergite students, याद रखिए बहुत ही सिंपल होता है, राइट राइट। देखिए अभी तक हमने क्या डिस्कस किया, थोड़ा सा प्रीवियस स्लाइड देखिए और रिकॉल कीजिए स्टूडेंट्स, राइट। देखिए हीमोसील, हीमोसील जो है फ्लूइड फिल्ड कैविटी है, राइट, इंसेक्ट्स का, याद रखिए। And this is called what, fluid filled cavity of the insects is hemocoel. Hemocoel is divided into how many, three sinuses by what, two septa कहिए या टू डायफ्राम्स कहिए या टू पार्टीशंस कहिए स्टूडेंट्स, सब चलता है यहाँ पर, राइट राइट। अब देखिए जो दो डायफ्राम से वो डॉर्सल डायफ्राम वेंट्रल डायफ्राम है, याद रखिए बेटा। और दूसरा क्या है, हम ये both the diaphragms are having what, valvular openings, मैंने ये भी पोर्स कहिए चलता है, राइट राइट बेटा, राइट। देखिए दूसरा, there is a series of pair triangular muscle students, याद रखिए, राइट। इन ईच सेगमेंट क्या होता है, pair of right triangular muscles होते हैं, याद रखिए, उनको एलरी मसल्स कहते हैं। और एलरी मसल्स का अगर आप अटैचमेंट देखोगे, alary muscles by means of their broad bases attach to what, pericardial septum student, and by means of their pointed apices they are attached to what, tergite students, right. वो भी मैंने मेंशन किया बेटा, याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एलरी मसल्स, नाम याद रखिए कम से कम। आप स्टूडेंट्स अभी देखिए ये जो मैंने cockroach है ना, ये cockroach का मैंने सेक्शन लिया है स्टूडेंट, क्या लिया है, सेक्शन, यहाँ पर मैंने क्रॉस सेक्शन लिया है। अगर मैं cockroach का क्रॉस सेक्शन लेता हूँ तो मुझे कुछ इस तरह से दिखाई देता है। देखिए ये क्रॉस सेक्शन है, प्रीवियसली जो था साइड व्यू था डियर स्टूडेंट्स, प्रीवियस जो इसमें बताया था मैंने स्लाइड में वो साइड व्यू था cockroach का साइड व्यू, राइट राइट। अब यहाँ पर आपको मैंने यहाँ पर देखिए ये cockroach है ना, ये cockroach का मैंने क्रॉस सेक्शन लिया है। cockroach का अगर आप क्रॉस सेक्शन लेते हो स्टूडेंट्स तो कुछ इस तरह से दिखता है, याद रखिए, बहुत ही सिंपल है। ये जो ऊपर का हिस्सा है ना स्टूडेंट, ये डॉर्सल पार्ट है, ये नीचे का जो है ना ये वेंट्रल साइड है, याद रखिए, ऊपर का डॉर्सल साइड, राइट, ये नीचे का कौन सा है, वेंट्रल साइड है, याद रखिए। सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। अब हमको देखना है, अब देखिए सेंटर में क्या है, अलिमेंट्री कैनाल है, गट है डियर स्टूडेंट्स, आपको दिख रहा है बेटा, याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, गट है, राइट राइट। देखिए गट के इर्द गिर्द क्या है, गट के इर्द गिर्द स्पेस है ना स्टूडेंट, राइट राइट राइट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यही क्या है, हीमोसील का एक क्या है, कंपार्टमेंट है, इसी को हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पेरीविसरल साइनस कहते हैं। मैंने बताया था आपको it is divided into, haemocoel is divided into three sinuses बोल के बताया था स्टूडेंट्स, राइट। यस, वो तीन साइनोसेस क्या है, अभी उसके नंबर, उनका नंबर, उनके नाम बता रहा हूँ, याद रखिए। पहला है perivisceral sinus student, right right. दूसरा देख सकते हो आप pericardial sinus dear students, right, ये देखिए दूसरा पेरिकार्डियल साइनस, राइट राइट। क्यों पेरिकार्डियल साइनस कह रहे, यहाँ पर देखिए ये हार्ट जो है ना स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये हार्ट का एक चेम्बर है, जो आपको क्रॉस सेक्शन में एक क्रॉस सेक्शन में एक चेम्बर दिखेगा, राइट राइट। ये पूरा इस तरह से होगा स्टूडेंट, यहाँ से देखिए, यहाँ से कंटिन्यूएशन में इस तरह से होगा, राइट, जो यहाँ पर Along the you know mid dorsal line दिख रहा है ना स्टूडेंट, राइट राइट। यहाँ पर ये खाली आपको ये इस तरह से दिखेगा, वहाँ पर हार्ट है। सो जो साइनस है, मान के चलिए जो हीमोसील का जो पोर्शन है, साइनस है, उसमें हार्ट है, इसीलिए उसको क्या कहा गया है, पेरिकार्डियल, मोस्ट इंपॉर्टेंट है साइनस कहा गया है, याद रखिए बेटा, राइट। विसरल साइनस, क्यों विसरल साइनस? विसरल ऑर्गन्स, बहुत सारे विसरल ऑर्गन्स, इंटरनल ऑर्गन्स इसमें होते हैं, तो इसलिए क्या कहा गया है उसको, पेरीविसरल साइनस कहा गया है। अब दूसरा देखिए स्टूडेंट, राइट, सो पता है आपको दो नर्व कॉर्ड होते हैं किसमें, Cockroach में, और वो नर्व कॉर्ड वेंट्रली होते हैं स्टूडेंट्स, राइट राइट। और जो साइनस में नर्व कॉर्ड होते हैं ना, इसलिए उसको क्या कहा गया है, पेरीन्यूरल साइनस कहा गया है। सो इस तरह से कितने मेन साइनस हो गए बताइए Cockroach के बॉडी में, तीन मेन साइनस हो गए एब्डोमेन के, याद रखिए बेटा, बहुत ही सिंपल है, राइट। कौन से साइनस से बताइए, पेरीविसरल साइनस जो सबसे बड़ा लार्जेस्ट साइनस है। फिर बाद में देखिए perineural sinus, right, so that is present around what, nerve cords, और pericardial sinus that is present around what student, heart, right, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और कह सकते हो आप पेरिकार्डियल साइनस में हार्ट होता है, पेरीन्यूरल साइनस में क्या नर्व कॉर्ड होता है स्टूडेंट्स, और पेरीविसरल साइनस में अलिमेंट्री कैनाल और बहुत दूसरे बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं, याद रखिए बेटा, राइट राइट। सो इस तरह से मैंने आपको बता दिया, डिटेल में बता दिया स्टूडेंट्स, ये एक्चुअली किस तरह से right haemocoel is divided into three sinuses, right, pericardial sinus, या इसी को हम क्या कहते हैं, पेरिकार्डियल साइनस को डॉर्सल साइनस कहते हैं। पेरीविसरल साइनस डियर स्टूडेंट्स याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट, लार्जेस्ट साइनस है, बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा देखिए स्टूडेंट, दूसरा तीसरा पेरीन्यूरल साइनस, इसको हम वेंट्रल साइनस भी कहते हैं, इसको हम स्टेर्नल साइनस, राइट, स्टेर्नल साइनस भी कहते हैं, याद रखिए स्टेरना के तरफ होता है इसलिए स्टेर्नल साइनस भी कहते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए। देखिए स्टूडेंट्स अब यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो थ्री साइनोसेस कौन से कौन से, three sinuses of haemocoel are dorsal sinus, dorsal sinus, dorsal ये इसलिए डॉर्सल साइनस कहा गया है यहाँ पर, याद रखिए। इसी को हम पेरिकार्डियल साइनस कहते हैं स्टूडेंट्स। देखिए जो मिडिल है ना, मिडिल बीच में है ना स्टूडेंट्स, उसको हम क्या कहते हैं, देखिए मिडिल साइनस या पेरीविसरल साइनस कहते हैं स्टूडेंट। तीसरा देखिए आप वेंट्रल साइनस, यहाँ पर आप देख सकते हो वेंट्रल साइनस को वेंट्रली लोकेटेड है ना, इसलिए वेंट्रल साइनस कहते हैं, इसको पेरीन्यूरल साइनस भी कहते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए। इसको और एक भी नाम है स्टेर्नल साइनस भी कहते हैं, याद रखिए। क्या बेटा, स्टेर्नल साइनस भी कहते हैं। बहुत सारे नाम है, कम से कम आपको ये याद रखे तो ठीक है, बहुत ही सिंपल है, एनसीईआरटी में ये पॉइंट्स नहीं है स्टूडेंट्स, राइट। तो थोड़ा सा आपको मैं थोड़ा सा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, याद रखिए बेटा, राइट राइट। अब बताइए हीमोसील क्या है, आपको समझ में आया स्टूडेंट, राइट। ये जो इंसेक्ट्स में जो बॉडी कैविटी होता है which is filled with right circulatory fluid is called haemocoel. इन अब जो Cockroach का हीमोसील है that is divided into how many compartments और हाउ मेनी साइनोसेस, थ्री साइनोसेस। कौन से साइनोसेस है बेटा, देखिए dorsal sinus, middle sinus, ventral sinus या pericardial sinus, perivisceral sinus, perineural sinus students, right. इसमें क्या होता है, हार्ट होता है। इसमें क्या होता है, अलिमेंट्री कैनाल, राइट। इसमें क्या होता है, पेरीन्यूरल साइनस में नर्व कॉर्ड्स होते हैं, याद रखिए बेटा। सबसे बड़ा साइनस कौन सा है, ये मिडिल पेरीविसरल साइनस है, याद रखिए बेटा। बहुत ही सिंपल है, कुछ है इसमें, कुछ भी नहीं है। कितना सिंपल है बताइए, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है स्टूडेंट्स। चलो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स।
इसके साथ हमने हीमोसील कंप्लीट कर लिया स्टूडेंट्स। क्या कंप्लीट कर लिया है? हीमोसील हमने कंप्लीट कर लिया स्टूडेंट्स, राइट राइट। चलो स्टूडेंट्स और कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स हम देखते हैं। अभी हार्ट के बारे में थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे डियर स्टूडेंट्स, राइट राइट। जो हम एनसीईआरटी में देखे थे, देखिए सिंपल पॉइंट है, heart consist heart consist of what? Elongated muscular tube, right? Nothing but heart is nothing but what? Elongated muscular tube lying along the mid dorsal line of thorax and abdomen students, right? Consists of 13 funnel shaped chambers, ये तो मैंने बताया था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Its posterior end, right, heart का posterior end is closed dear students, याद रखिए। देखिए यहाँ पर ये सब पॉइंट्स आपको आना है। ये posterior end of the heart है, ये इधर anterior end of the heart है स्टूडेंट, याद रखिए। So posterior end of the heart is कैसा है? क्लोज्ड है, राइट, यहाँ पर इसीलिए मैंने बताया है। और anterior end what continued as what? Anterior aorta student, याद रखिए, बहुत ही सिंपल है। सो, ये तो हमने हार्ट के चेम्बर्स, राइट, ये हार्ट के पॉइंट्स तो हमने पहले ही देखा था स्टूडेंट्स, राइट, ब्रीफ में थोड़ा सा देख लीजिए। Heart of cockroach consist of what? 13 funnel shaped chambers. ये एलोंगेटेड ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, याद रखिए, मस्कुलर ट्यूब है, that extends from what? That is located mid dorsally, right, बहुत ही सिंपल है, that is located on mid dorsal line of abdomen and thorax and abdomen. 13 funnel shaped chamber से posterior end of heart is what? Closed है स्टूडेंट, राइट, बहुत ही सिंपल है। Anterior end is continued forward as what? Anterior aorta, आप यहाँ पर देख सकते हो एंटीरियर आयोटा का भी यहाँ पर मैंने एक्सप्लेनेशन दे दिया स्टूडेंट, राइट राइट। अब देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, at the posterior end of each chamber except last chamber, right, मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया था। There is a pair of small apertures called ostia dear students on each side. देखिए लास्ट इसमें, लास्ट इसमें नहीं होंगे, लास्ट हार्ट चेम्बर में ऑस्टिया नहीं होंगे स्टूडेंट, याद रखिए, बाकी के पूरे चेम्बर्स में ऑस्टिया होते हैं बेटा, राइट राइट। एक्सेप्शन जो है ना एनसीईआरटी में आपको नहीं दिखने को मिलेगा, इसलिए यहाँ पर मैंने एक्सेप्शन पॉइंट बताया। देखिए पूरे हार्ट के चेम्बर्स में ऑस्टिया होते हैं क्या? नहीं, लास्ट हार्ट चेम्बर में ऑस्टिया नहीं होते, बाकी के हार्ट चेम्बर्स में ऑस्टिया होते हैं स्टूडेंट्स, राइट। एक्स्ट्रा पॉइंट है, याद रखिए। Ostia have valves which allow the blood to pass only right into the heart from the dorsal sinus. अभी देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जनरली जब हम एनसीईआरटी पढ़ते हैं स्टूडेंट्स तब वहां पर क्या मेंशन था? So blood is pumped from sinus into heart और blood enters the heart through sinus बोल के था। अब देखिए कौन सा साइनस वो मेंशन नहीं था यहाँ, इसीलिए मैं थोड़ा सा आपको एडवांस में रख रहा हूँ स्टूडेंट्स, याद रखिए। सो वहाँ पर क्या था, ऑस्टिया, वहाँ पर क्लियरली ऐसा मेंशन नहीं था कि हार्ट के लास्ट चेम्बर में ऑस्टिया नहीं है, बाकी के पूरे चेम्बर्स में posterior right end of every chamber of heart is having ऑस्टिया इस तरह से क्लियरली मेंशन नहीं था, राइट। सो सिंपली था, right, each heart chamber is having provided with what valvular apertures or a pair of apertures on each side, they are called ostia बोल के ऐसा था। देखिए अब लास्ट यहाँ पर एक्सेप्शंस आपको देखने को मिल रहे हैं students. Last chamber of the heart is not having ostia, one point. दूसरा पॉइंट क्या है, always right blood from dorsal sinus, याद रखिए दूसरा साइनस नहीं है, पेरीविसरल साइनस नहीं है, पेरीन्यूरल साइनस नहीं है, from dorsal sinus only blood, मतलब pericardial sinus only blood enters what heart through ostia. ये एक्सेप्शन है स्टूडेंट, याद रखिए, राइट राइट। ये एक्सेप्शंस आपको ये एडवांस एक्सप्लेनेशन में मिलेंगे, आप एनसीईआरटी में नहीं मिलते आपको, याद रखिए बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स और कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स हम देखते हैं regarding circulatory system of cockroach. अब देखिए बेटा, हीमोसील हमने देख लिया डिटेल में, हार्ट भी हमने देख लिया, और अब तीसरा कंपोनेंट हम देखने जा रहे हैं स्टूडेंट्स, वो तीसरे कंपोनेंट का नाम है इंपॉर्टेंट कंपोनेंट, ये देखिए हीमोलिम्फ है। क्या है बेटा? हीमोलिम्फ, याद रखिए। हीमोलिम्फ क्या है मैंने आपको बताया था, it is a colourless circulatory fluid है स्टूडेंट्स। क्या है? कलरलेस Circulatory fluid, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इट कंसिस्ट ऑफ व्हाट? ये प्लाज्मा स्टूडेंट, कलरलेस प्लाज्मा और हेमेटोसाइट से, which are phagocytic, which are phagocytic, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, विच आर फैगोसाइट्स कहिए और फैगोसाइटिक इन नेचर कह सकते हो। अब देखिए haemolymph performs the following functions. Haemolymph के फंक्शंस क्या क्या है वो हम यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे dear students, right. Circulatory system का फंक्शंस क्या क्या है, इन अदर वर्ड्स आप क्या कह सकते हो, Circulatory System में इंपॉर्टेंट फ्लूइड क्या है, हीमोलिम्फ है, राइट राइट। सो हीमोलिम्फ के फंक्शंस हम देखेंगे, ब्लड वैस्कुलर सिस्टम के Cockroach के फंक्शंस कहिए या हीमोलिम्फ के फंक्शंस कहिए, मीनिंग एक ही होगा स्टूडेंट, राइट राइट। देखिए हीमोलिम्फ के फंक्शंस आप देखते हैं स्टूडेंट। नंबर वन देखिए आप यहाँ पर, distributes what digested food to the body parts. ये हीमोलिम्फ जो है ना स्टूडेंट्स, देखिए बहुत ही सिंपल है। After digestion digested food is absorbed into what haemolymph. जिस तरह से हमारे इसमें शरीर में क्या होता है, after digestion, if once digestion is completed absorption occurs, right. So absorption का मतलब क्या है, डाइजेस्टेड जो भी फूड है, डाइजेस्टेड फूड मटेरियल से students from the lumen of what alimentary canal या small intestine, they are taken into what blood. इसको हम क्या कहते हैं, एब्जॉर्प्शन कहते हैं। यहाँ पर Cockroach में भी क्या होता है, सेम होता है, right. After digestion digested food is absorbed into what haemolymph. फिर क्या करता है haemolymph, haemolymph distributes this digested food material to each and every part of the body. So यही मेंशन मैंने शॉर्ट में किया है, distributes digested food to the body parts students, याद रखिए हीमोलिम्फ, राइट राइट। अब दूसरा पॉइंट देख सकते हो स्टूडेंट्स और दूसरा इंपॉर्टेंट फंक्शंस, राइट राइट। अब देखिए haemolymph brings nitrogenous waste from all the parts of the body, right, all the parts of the body, पूरे बॉडी के पार्ट से नाइट्रोजनस वेस्ट को क्या करेगा हीमोलिम्फ, कलेक्ट करेगा स्टूडेंट्स, राइट। और उसके बाद क्या करेगा, this haemolymph after collecting what nitrogenous waste products from the different parts of the body of the cockroach, Right. So these nitrogenous waste are transported to the excretory organs और excretory system dear students, right. Excretory organs कह सकते हो आप, for elimination, right, for their elimination. तो ये मैंने ब्रीफ में यहाँ पर मेंशन किया है स्टूडेंट्स, आप देख सकते हो। Brings nitrogenous waste from all the parts of the body and right, so take those nitrogenous waste to the excretory organs for their elimination students. So एक दूसरा फंक्शन है हीमोलिम्फ का। अब और एक फंक्शन मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा स्टूडेंट्स, राइट। आप देखिए to the excretory organs for their elimination, right right. और एक फंक्शन स्टूडेंट्स देखिए, ट्रांसपोर्ट्स। यहाँ पर गलती से भी गैसेस नहीं बोलना स्टूडेंट, अगर गलती से भी गैसेस बोलते हो तो वो गलत जाएगा। देखिए transports secretions of endocrine glands to the target organs, मतलब देखिए इंसेक्ट्स में स्टूडेंट्स एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं, राइट राइट, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है पॉइंट। सो एंडोक्राइन ग्लैंड्स के सीक्रेशंस को पता है आपको, हार्मोन्स कहते हैं स्टूडेंट्स, राइट राइट। सो देखिए जब भी endocrine glands, they are ductless glands, so they release their night, you know, they release their secretions into what, यहाँ पर इंसेक्ट्स में haemolymph, right, they release their substance into blood student, right right, circulatory fluid में। फिर ये Circulatory fluid का या हीमोलिम्फ का जिम्मेदारी है, वो ट्रांसपोर्ट करेगा ये सीक्रेशंस ऑफ एंडोक्राइन ग्लैंड्स को टारगेट ऑर्गन्स को डियर स्टूडेंट्स, राइट राइट। बहुत ही सिंपल है, याद रखिए, इसलिए मैंने डायरेक्ट लिखा है। जो हीमोलिम्फ है that transports what secretions of endocrine glands to the target organ students, right right, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब और एक फंक्शन देख सकते हो स्टूडेंट्स, ट्रांसपोर्ट फैगोसाइट्स। अब देखिए हीमोलिम्फ में क्या है, हीमोसाइट्स है, हिमेटोसाइट्स कह सकते हो, हिमेटोसाइट्स, राइट। हिमेटोसाइट्स क्या है, ये फैगोसाइटिक सेल्स है स्टूडेंट्स, राइट राइट, बहुत ही <coughs> इंपॉर्टेंट सेल्स होते हैं, याद रखिए। सो, ये हीमोलिम्फ में है ना स्टूडेंट्स, तो हीमोलिम्फ क्या करेगा, देखिए haemolymph transports phagocytes to the place of infection, right. So जहां पर भी इन्फेक्शन वगैरह हुआ, राइट स्टूडेंट्स, राइट, जहां पर भी इंजुरी हुआ वो एरिया में जो हीमोलिम्फ है ना वो फैगोसाइट्स को ट्रांसपोर्ट करेगा डियर स्टूडेंट्स, राइट राइट। और ये phagocytes they engulf what foreign organisms and you know they eliminate those foreign organisms dear students, right right. बहुत ही सिंपल है, याद रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस तरह से हमने हीमोलिम्फ के बारे में भी थोड़ा सा जानकारी डिटेल में हासिल किया है स्टूडेंट्स, राइट राइट। बहुत ही सिंपल है बेटा, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। देखिए Cockroach का जब भी, भी आप ब्लड वैस्कुलर सिस्टम पढ़ रहे हो या Circulatory System पढ़ रहे हो तो कुछ याद रखिए इंपॉर्टेंट चीज़ें। ये डायग्राम याद रखने की कोशिश कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। कौन सा राइट, कितने चेम्बर से, थर्टीन चेम्बर से, राइट स्टूडेंट। लास्ट चेम्बर में क्या है, ऑस्टिया नहीं होते, याद रखिए बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट जो चेम्बर है continuous as what anterior aorta, याद रखिए। एलरी मसल्स क्या है, कार्डियल पेरिकार्डियल सेप्टा को और हार्ट से एसोसिएटेड है कह सकते हो आप, right right, directly circulatory system से एसोसिएटेड है। कहाँ से कैसा उसका arrangement, their broad bases are attached to the pericardial septa, right, and apices are attached to what, dorsal and dorsally to tergites बोल के याद रख सकते हो स्टूडेंट्स। बहुत ही सिंपल है बेटा, राइट, ट्रायंगुलर है और each you know they are paired and you know one pair is present in each segment कह सकते हो आप, राइट राइट। ये मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए। फिर बाद में हार्ट का थोड़ा सा डिटेल में हमने देख लिया स्टूडेंट्स। फिर बाद में हीमोसील के, हीमोसील क्या है, right, how it is divided into different different sinuses, right, by what kind of structures, ये हमने देख लिया। डार्सल डायफ्राम क्या है, वेंट्रल डायफ्राम क्या है, राइट स्टूडेंट, राइट। अब देखिए dorsal diaphragm is between what, pericardial sinus और perivisceral sinus. Ventral diaphragm is in between what, perivisceral sinus and sternal sinus, या आप पेरीन्यूरल साइनस कह सकते हो स्टूडेंट्स, राइट राइट। और कभी भी याद रखिए मात्र मात्र और मात्र डार्सल साइनस से ही ब्लड हार्ट में थ्रू ऑस्टिया एंटर होगा स्टूडेंट, ना कि दूसरे साइनोसिस से ब्लड हार्ट में एंटर होगा, याद रखिए। ओनली डार्सल साइनस या पेरिकार्डियल साइनस से ब्लड हार्ट में एंटर होता है थ्रू ऑस्टिया बेटा, याद रखिए। ये थोड़े से एडवांस पॉइंट मैंने बताया। फिर बाद में हीमोसिल के बाद हमने साइनोसिस के बाद हमने हार्ट देखा डियर स्टूडेंट्स, और थोड़ा सा डिटेल में, और अभी हमने हीमोलिम्फ कंप्लीट किया स्टूडेंट्स, राइट राइट। अभी हम फाइनली देखते हैं स्टूडेंट्स, आप देखिए यहाँ पर मैंने और एक इमेज लगाया है, आपको देख सकते हो। ये देखिए डॉर्सल डायफ्राम थोड़ा सा मैंने शॉर्ट में रखा है उसको, यहाँ उसका continuation student, dorsal diaphragm, right student, right. देखिए ये क्या है बेटा, वेंट्रल डायफ्राम है, आप देख सकते हो, dorsal diaphragm, ventral diaphragm, right right, याद रखिए। ये जो है ना पेरिकार्डियल साइनस है स्टूडेंट इधर का, ये जो है ना बेटा, ये देखिए ये ये जो बड़ा है, बड़ा बीच में का, ये पेरीविसरल साइनस है, आप देख सकते हो स्टूडेंट। और जो एकदम लास्ट वाला है पेरीन्यूरल साइनस है, देखिए बेटा, राइट राइट। पेरीन्यूरल साइनस में नर्व कॉर्ड है, याद रखिए। ये देखिए ये जो है ना ये डार्सल डायफ्राम है स्टूडेंट, राइट। ये देखिए, ये सॉरी ये वेंट्रल डायफ्राम है, ये डॉर्सल डायफ्राम है स्टूडेंट, राइट। ये सिंपल है, याद रखिए, ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन किया था ये बहुत ही डिटेल में। अब स्टूडेंट्स देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, हम you know circulation of haemolymph या आप कह सकते हो डायरेक्शन, या कह सकते हो आप course of you know flow of what circulatory fluid कह सकते हो स्टूडेंट, राइट राइट। आप सिंपली कह सकते हो you know circulation of blood या सर्कुलेशन ऑफ लिम्फ, राइट। उसका डायरेक्शन देखते हैं स्टूडेंट्स, राइट। ये तो अपना नॉर्मल डायग्राम है, इसको तो मैं कभी भी वहां पर रखूंगा, क्यों, वही तो एनसीईआरटी में है, उसी के ऊपर क्वेश्चन आएगा, राइट स्टूडेंट, राइट। आप देख सकते हो स्टूडेंट्स ये कोर्स ऑफ सर्कुलेशन किस तरह से होता है cockroach में। देखिए बेटा हार्ट है, हार्ट तो पता है आपको central pumping organ of the circulatory system, तो इसीलिए मैंने यहाँ से शुरू किया। अब ब्लड हार्ट में कहाँ से एंटर होता है मैंने अभी अभी बताया था स्टूडेंट्स, राइट। वो आप ये साइकिल में आपको क्लियरली समझ में आएगा। देखिए हार्ट में क्या है, अभी ब्लड है, राइट स्टूडेंट, राइट, जो डार्सल साइनस से गया हुआ है, हार्ट में ब्लड है। तो हार्ट से ब्लड कहाँ जाएगा स्टूडेंट्स, देखिए आप देख सकते हो anterior most chamber of the heart है ना, that continues as what, anterior aorta, right बेटा, राइट। तो ब्लड कहाँ से, हार्ट से ब्लड कहाँ जाएगा, आयोटा में जाएगा, इसलिए मैंने आयोटा मेंशन किया है। आप वहाँ पर देख लीजिए, बहुत ही सिंपल है। देखिए आयोटा से आगे क्या है बताइए, आयोटा में ब्लड क्यों जा रहा, अभी आगे भी स्टूडेंट याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने वो आ, इसमें आपको साइड व्यू में cockroach के बताया था, राइट, हेड साइनस बताया था। सो आयोटा से ब्लड जाएगा, एक साइनस में जाएगा अगेन, वो है हेड साइनस स्टूडेंट, आप देख सकते हो, राइट राइट। अब देखिए हेड साइनस से ब्लड कहाँ जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, याद रखिए। हेड साइनस से ब्लड कहाँ जा रहा है, हेड साइनस से ब्लड कहाँ जा रहा है, देखिए पेरीविसरल साइनस में जा रहा है, राइट स्टूडेंट्स, जो मिडिल साइनस है, लार्जेस्ट साइनस है, राइट, और पेरी न्यूरल साइनस में जा रहा है स्टूडेंट्स, आप देख सकते हो क्लियरली, आप देख सकते हो। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए हेड साइनस से, हेड यहाँ पर नहीं दिखेगा आपको, हेड साइनस से ब्लड कहाँ गया, हेड साइनस से ब्लड जा रहा है पेरीविसरल साइनस में। ये कोर्स ऑफ राइट, ये डायरेक्शन ऑफ फ्लो ऑफ हीमोलिम्फ है, याद रखिए बेटा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हेड साइनस से ब्लड कहाँ जा रहा है, कहाँ फ्लो हो रहा है, पेरीविसरल साइनस में और पेरी न्यूरल साइनस में फ्लो हो रहा है सर स्टूडेंट्स। अब देखिए अल्टीमेटली ये पेरीविसरल साइनस से और पेरी न्यूरल साइनस से ब्लड कहाँ पर फ्लो होगा स्टूडेंट, बचा क्या, पेरिकार्डियल साइनस, या आप कह सकते हो उसको डार्सल साइनस, डार्सल साइनस में जाएगा। और मैंने ऑलरेडी आपको बताया था स्टूडेंट्स, डार्सल साइनस से ब्लड कहाँ जाता है बताइए, पेरिकार्डियल साइनस से ब्लड हार्ट में जाता है। मात्र और मात्र पेरिकार्डियल साइनस या डार्सल साइनस से ही ब्लड हार्ट में जाएगा थ्रू ऑस्टिया डियर स्टूडेंट्स, ना कि दूसरे किसी भी साइनोसिस से ब्लड हार्ट में आ, जाएगा, राइट राइट। ओनली और ओनली डार्सल साइनस या पेरिकार्डियल साइनस का ही ब्लड हार्ट में थ्रू ऑस्टिया जाएगा स्टूडेंट्स, राइट। ये क्लैरिटी वहाँ पर थोड़ा सा लैकिंग था एनसीईआरटी में, इसीलिए स्टूडेंट्स मैंने थोड़ा सा आपको डिटेल में यहाँ पर समझाने की कोशिश की, और मुझे उम्मीद है आपको एक सौ एक टक्का ये article right circulatory system of cockroach समझ में आएगा स्टूडेंट्स, राइट राइट। स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पर ये सेशन यहीं पर एंड होता है स्टूडेंट्स, राइट। आज हमने बहुत ही छोटा सा article circulatory system of cockroach detail में हमने पढ़ लिया स्टूडेंट्स, राइट राइट। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आऊँगा, राइट स्टूडेंट, राइट। कुछ डाउट है तो Yupp Master के ऊपर आप लिख के भेज सकते हो students, we are waiting for your doubts. Thank you for watching Yupp Master, keep watching Yupp Master, thank you.